नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका नए episode of EveryMinuteIsPrecious series के अंदर, जहां पे हम आपके हर मिनट की कीमत को जानते हैं। आइए आज हम एक बात करते हैं इंपॉर्टेंट इमेज की जो आपके एग्जाम में दिखाई जाती है, और इस सेल को हम नाम देते हैं कोडोसाइट। देखिए, जब भी आप एक कोडोसाइट को देखते हैं तो आपको एक ऐसा सेल देखने को मिलता है जिसके साथ में जो अपीयरेंस होती है इसको नाम दिया जाता है टारगेट सेल, या फिर एक ऐसा सेल जिसके साथ में वर्ड दिया जाता है बुल्स आई अपीयरेंस। क्यों बनता है ऐसा सेल? जब भी किसी रेड ब्लड सेल के अंदर आप देखेंगे कि सरफेस एरिया और वॉल्यूम का मिसमैच हो जाता है, तो आप देखेंगे कि जब सरफेस एरिया का रिलेटिव एक्सेस हो जाता है, ऐसी कंडीशन के अंदर आपको देखने को मिलता है टारगेट सेल। ज़्यादातर इसके दो कारण हो सकते हैं, या तो कोई भी ऐसी कंडीशन जहाँ पे रिलेटिव एक्सेस ऑफ मेम्ब्रेन हो जाए, या फिर कोई ऐसी कंडीशन जहाँ पे relative decrease in intracellular haemoglobin आपको देखने को मिले। तो कौन-कौन सी कंडीशंस हैं जहाँ पे आपको टारगेट सेल्स देखने को मिल सकते हैं या कोडोसाइट्स देखने को मिल सकते हैं, इन कंडीशंस के नाम समझते हैं। ये चार कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन है जिसको हम नाम देते हैं थैलासीमिया, क्योंकि इसमें इंट्रासेलुलर हीमोग्लोबिन का अमाउंट कम हो जाता है। दूसरी कंडीशन जिसका नाम है फिर से आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, जहाँ पे इंट्रासेलुलर हीमोग्लोबिन कम हो जाता है। एक तीसरी कंडीशन जो आपको ध्यान रखनी है जिसको हम नाम देते हैं लिवर डिजीज। और चौथी कंडीशन जो हमें ध्यान रखनी है जिसमें कोडोसाइट देखने को मिलते हैं वो है ऐसे मरीज जिनकी स्प्लेनेक्टमी हो चुकी है, यानी कि पोस्ट स्प्लेनेक्टमी पेशेंट्स। आपने अब मेरे को फटाफट चैट बॉक्स में आंसर बताना है इस आसान से सवाल का कि which enzyme activity on being reduced contributes to the formation of a codocyte. जल्दी से आंसर करिए और अगली सीरीज में जल्दी मिलते हैं।